आशा करता हूँ आप सभी कुशल मंगल होंगे। मेरा नाम राज है और आप सबका आपके अपने चैनल Exam 24×7 में हार्दिक स्वागत है। तो चलिए आज के करंट अफेयर की क्लास शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, किस बैंक का हाल ही में चालू वित्त वर्ष की तीसरी तिमाही में 106.81% अधिक मुनाफा बढ़ा? Options are A Bank of Baroda, B Yes Bank, C Union Bank या फिर डी कोटक महिंद्रा बैंक। इसका आंसर है सी यूनियन बैंक। चालू वित्त वर्ष की तीसरी तिमाही में सर्वाज, सार्वजनिक क्षेत्र के bank Union Bank of India ने 2245 करोड़ रुपए को लाभ कमाया है, जो पिछले वित्त वर्ष की समान अवधि के 1085 करोड़ रुपए की तुलना में 106.81% अधिक है। क्वेश्चन नंबर टू, किस बड़ी निजी कंपनी का चालू वित्त वर्ष की तीसरी तिमाही में मुनाफा 15% घटा है? Options are A Airtel Limited, B Reliance Industries, C Vodafone Limited या फिर डी टाटा इंडस्ट्रीज। इसका आंसर है बी रिलायंस इंडस्ट्रीज। चालू वित्त वर्ष की तीसरी तिमाही में पेट्रो रसायन, दूरसंचार, रिटेल और डिजिटल सहित विभिन्न क्षेत्रों में कारोबार करने वाली देश की सबसे बड़ी निजी कंपनी रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड ने 15,792 करोड़ रुपए का समग्र शुद्ध लाभ अर्जित किया है, जो पिछले वित्त वर्ष की इसी अवधि के 18,549 करोड़ रुपए के लाभ की तुलना में 15% कम है। क्वेश्चन नंबर थ्री, अभ्यास साइक्लोन वन किस दो देशों के बीच का एक सैनिक अभ्यास है? ऑप्शन ए भारत और मिस्र, बी भारत और अमेरिका, सी भारत और जापान या फिर डी भारत और चीन। इसका आंसर है ए भारत और मिस्र। राजस्थान के रेगिस्तान में करीब पिछले एक सप्ताह से भारत और मिस्र के सैनिक पहले सैन्य अभ्यास साइक्लोन एक में एक दूसरे के साथ रणकौशल की विधाओं को साझा कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर फोर, कांग्रेस ने हाल ही में किस राज्य में ब्लॉक कांग्रेस कमेटियों में 107 मंडल अध्यक्ष नियुक्त किए हैं? Options are A Assam, B Rajasthan, C Bihar या फिर D Karnataka. And the answer is B Rajasthan. Rajasthan में ब्लॉक कांग्रेस कमेटियों में कांग्रेस ने 107 मंडल अध्यक्ष नियुक्त किए हैं।
क्वेश्चन नंबर फाइव, कौन सा राज्य पंचायती राज संस्थाओं के जन प्रतिनिधियों के अधिकारों में बढ़ोतरी करने वाला पहला राज्य है? Option are A Uttar Pradesh, B Haryana, C Punjab या फिर D Kerala. And the answer is B Haryana. Haryana के विकास एवं पंचायत मंत्री देवेंद्र सिंह बबली ने हाल ही में कहा है कि हरियाणा राज्य देश का प्रथम ऐसा राज्य है जिसने पंचायती राज संस्थाओं के जन प्रतिनिधियों के अधिकारों में बढ़ोतरी कर उन्हें ताकत दी है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, इस्कॉन मंदिर श्री श्री राधा गिरधारी उपवन उदयपुर के किस गांव में स्थित है? Option are A Malakpur, B Sirwa गांव, सी चिरवा गांव या फिर डी भिरवा गांव। And the answer is C Chirwa गांव। 22 जनवरी को international society for Krishna consciousness द्वारा झीलों की नगरी उदयपुर में चीरवा गांव में बनने वाला इस्कॉन मंदिर श्री श्री राधा गिरधारी उपवन का शिलान्यास किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन, हरियाणा सरकार द्वारा ई भूमि पोर्टल के तहत कितने एकड़ ज़मीन खरीद को मंजूरी प्रदान की गई? ऑप्शन आर सिक्सटी एट एकड़, बी ट्वेंटी एट एकड़, सी एटी एट एकड़ या फिर डी एटीन एकड़। And the answer is A sixty eight एकड़। भू मालिकों से हरियाणा सरकार द्वारा सरकारी परियोजनाओं के लिए उनकी सहमति से ज़मीन खरीदने हेतु शुरू किए गए ई भूमि पोर्टल के तहत आज 44 करोड़ रुपए की कीमत की 68 एकड़ ज़मीन खरीद को मंजूरी प्रदान की गई। Question number eight, brand guardianship index 2023 में वैश्विक स्तर पर मुकेश अंबानी की क्या रैंक आई है? ऑप्शन आर ए सेकंड यानी कि दूसरी, बी तीसरी, सी चौथा या फिर डी पांचवा। एंड आंसर is a दूसरी रैंक आई है उनकी। अरबपति मुकेश अंबानी ने माइक्रोसॉफ्ट के सत्या नडेला और गूगल के सुंदर पिचाई को पिछाड़कर ब्रांड गार्जियनशिप इंडेक्स 2023 में भारतीयों के बीच नंबर एक और विश्व स्तर पर दूसरे स्थान पर पहुंच गए हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन, क्वेश्चन नंबर नाइन, अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन मेला F I T U R two thousand twenty three कहाँ शुरू हुआ है? And option are A Paris, B Madrid, C New York या फिर D New Delhi. And the answer is B Madrid. Rajasthan पर्यटन विभाग के प्रतिनिधि मंडल ने 18 जनवरी 2023 को स्पेन की राजधानी मैड्रिड में आयोजित होने वाले अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन व्यापार मेला F I T U R 2023 में भाग लिया है। Question number ten, E Y report के अनुसार भारत किस वर्ष तक 26 ट्रिलियन डॉलर अर्थव्यवस्था बन जाएगा? Option are A 2040, B 2025, C 2000, ये ऑप्शन सी थोड़ा गलत हो गया है, option D 2047। And the answer is option D 2047। भारतीय अर्थव्यवस्था के वर्ष 2047 तक 26 ट्रिलियन डॉलर तक पहुंचने की संभावना है, जो कि भारत की स्वतंत्रता का सौवां वर्ष भी होगा। तो उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को क्वेश्चन अच्छे लगे होंगे, और क्वेश्चन अच्छे लगे हों, वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद। जय हिंद, राधे राधे।